हेलो दोस्तों, welcome to well played sports. तो हम लोग की इंडिया की अंडर 23 टीम खेलने जा रही है आपकी फ्रेंडलीज मलेशिया के अगेंस्ट। उनके कोच कौन है, टीम में कौन कौन से प्लेयर्स चूज किए गए हैं, उसका प्रिडिक्टेड इलेवन क्या होगा, आज हम लोग इन्हीं सब के बारे में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो भाई कुछ दिनों पहले अपडेट आया था कि इंडिया मलेशिया के अगेंस्ट फ्रेंडलीज खेलने वाली है, लेकिन हम लोगों को पता ही नहीं था कोच कौन होने वाले हैं, टीम क्या होने वाली है, कब जाने वाली है। और मैं आपको बता दूं भाई, ये मैचेस आपके होंगे कुआलालंपुर सिटी में मलेशिया में, और इस ये अंडर 23 मैच है, तो आप समझ लीजिए कि अंडर 23 मतलब कि जो एज है 23 उसके अंडर के ही प्लेयर होंगे, उसके आगे के नहीं होंगे। और आपके कोच होंगे Naushad Moosa, North East United FC के असिस्टेंट कोच है नौशाद मूसा, और बेंगलुरु एफसी के साथ जुड़े हुए थे। उनके असिस्टेंट कोच होंगे नील विल्सन, गोलकीपिंग कोच होंगे दीपांकर चौधरी। और ये टीम आपकी 14 मार्च को अनाउंस हुई है, 15 मार्च को ही इसका कैंप लगना लगेगा न्यू दिल्ली में। उसके बाद से 20 मार्च को ये कुआलालंपुर सिटी के लिए निकल जाएगी और 22 मार्च को इसका मैच है। तो बहुत ही जल्दी जल्दी हर चीज़ हो रहा है। अब यहाँ पे आपकी टीम पे आए कि ये टीम है क्या और इसमें कौन-कौन से प्लेयर्स हैं, उनके पोजीशंस क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा जान लिया जाए और फिर प्रिडिक्टेड इलेवन पे आया जाएगा। तो सबसे पहले गोलकीपर्स पे आए तो गोलकीपर्स में आपके अर्श अनवर शेख, प्रभसुखन सिंह गिल और विशाल यादव। इसमें विशाल यादव को आपने जानते होंगे, ये जमशेदपुर एफसी के गोलकीपर है। डिफेंडर्स में आए जाए तो आपके विकास युमनाम है, चेन्नई एफसी के centre back right back position पे खेल सकते हैं। हॉर्मीपम केरला ब्लास्टर एफसी के प्लेयर है। Naren Gehlot centre back left back position पे खेल सकते हैं, उड़ीसा एफसी के प्लेयर है। सिवेंडो आपके बेंगलुरु एफसी के प्लेयर हैं और है तो आपके राइट बैक और सेंटर बैक पोजीशन के प्लेयर, बट बेंगलुरु एफसी ज़्यादातर इनको डिफेंसिव मिडफील्ड पोजीशन पे या फिर राइट विंग पोजीशन पे यूज़ कर रही है। इसके अलावा देखा जाए तो इंटर काशी से भाई संदीप मंदी को लाया गया है, लेफ्ट बैक पोजीशन के प्लेयर है। रॉबिन यादव एक और बेंगलुरु एफसी के प्लेयर हैं, सेंटर बैक और लेफ्ट बैक, सेंटर बैक और राइट बैक पोजीशन पे खेल सकते हैं रॉबिन यादव। मिडफील्ड में आया जाए तो भाई मिडफील्ड में आपके Abhishek Suryavanshi defensive midfield position के प्लेयर है, मोहन बागान की तरफ से शानदार परफॉर्मेंस दे रहे हैं। ब्राइसन एक और शानदार प्लेयर सेंटर मिडफील्ड पोजीशन के प्लेयर है, एफसी गोवा के प्लेयर है। ज़्यादातर वैसे एफसी गोवा इनको फॉरवर्ड पोजीशन पे यूज कर रही है। मार्क जोचन पुइया बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, है तो सेंटर मिडफील्ड पोजीशन के प्लेयर, लेकिन भाई हैदराबाद एफसी उनको लेफ्ट बैक पोजीशन पर भी खिला चुकी है, लेफ्ट विंग पोजीशन पर भी खिला चुकी है और लेफ्ट सेंटर बैक की तरह भी खिला चुकी है। तो भाई अब देखना है कि यहाँ पे क्या किस पोजीशन पे खेलते हैं। उसके अलावा देखा जाए तो भाई एमन अजहर एमन दो नाम आप सुने होंगे, उसमें से एक भाई है उनको बुलाया गया है, केरला ब्लास्टर एफसी के प्लेयर है, सेंटर मिडफील्ड पोजीशन के प्लेयर है। उसके बाद फिजाम सेंतोई मितई मिडफील्ड में खेलते हैं, आई लीग 3 के प्लेयर है और मैं बता दूं इस संतोष ट्रॉफी में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिए थे मणिपुर के लिए, इसलिए इनको चूज किया गया। इसके अलावा थोइबा है, थोइबा एक डिफेंसिव मिडफील्ड पोजीशन के प्लेयर है, सेंटर बैक पोजीशन पर खेल सकता है, उड़ीसा एफसी के प्लेयर है। और विपिन मोहनान एक डिफेंसिव मिडफील्ड पोजीशन के प्लेयर, केरला ब्लास्टर एफसी के एक उभरते हुए खिलाड़ी है। फॉरवर्ड्स में आए जाए तो अब्दुल रबी है, आपके right wing left wing position पे खेल सकते हैं, हैदराबाद एफसी के प्लेयर है। गुरकीरत आपके सेंटर फॉरवर्ड और लेफ्ट विंग पोजीशन के प्लेयर है, मुंबई सिटी एफसी के प्लेयर है। इरफान यादवाड़ सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन के प्लेयर है, चेन्नई एफसी के प्लेयर है।
आइसाक राल्टे आपकी left wing right wing position के प्लेयर है, उड़ीसा एफसी के प्लेयर है, Ninthoi right wing left wing position के प्लेयर है, चेन्नई एफसी के प्लेयर है, Mohammad Sanan right wing left wing position के प्लेयर है, जमशेदपुर एफसी के प्लेयर है, Parthiv Gogoi centre forward position के प्लेयर है, नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के प्लेयर है, Samir Murmu centre forward right wing और लेफ्ट विंग तीनों पोजीशन पे खेल सकते हैं, आर्मी राइट के लिए खेलते हैं भाई, सर्विसेज के लिए खेलते हैं और संतोष ट्रॉफी में बेस्ट प्लेयर का अवार्ड जीत चुके हैं, इसीलिए उनको चूज किया गया। शिवा शक्ति सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन के प्लेयर है और बेंगलुरु एफसी के प्लेयर है और विष्णु पीवी को लिया गया है, ईस्ट बंगाल के प्लेयर है, आपके centre forward left wing right wing position पे खेल सकते हैं। तो ये था आपका स्क्वाड भाई। इसमें देखने को मिला है तीन प्लेयर आपके देखा है, समीर मुर्मू और एक पिजाम थोई मितई जो मिडफील्डर है और एक आपके संदीप मंदी। ये तीन प्लेयर हैं जो आपके आईएसएल में नहीं खेलते, लेकिन और सभी जो बचे हुए प्लेयर सब आईएसएल के प्लेयर हैं, सभी आईएसएल टीम्स में खेलते हैं। किसी को ज़्यादा गेम टाइम मिलता है, किसी को कम गेम टाइम मिलता है। एक अच्छा खासा स्क्वाड ले जा रहे हैं नौशाद मूसा और अच्छा खासा एक्सपीरियंस है उनको, तो होपफुली कुछ अच्छा परफॉर्मेंस दिला पाए। अगर उनकी फॉर्मेशन पे आया जाए, प्रिडिक्टेड इलेवन पे भी आया जाए, तो उनका फॉर्मेशन देखिए four four two four five one रहता है। मैं जो चूज़ किया वो फोर फोर टू चूज़ किया हूँ। इसमें देखिए तो आपके गोलकीपर इस समय देखा है तो गिल होंगे और बैक फोर में देखा जाए तो आपके राइट बैक पोजीशन पे होंगे Robin Yadav, left back position पे होंगे संदीप मंदी और सेंटर बैक पोजीशन पे विकास सिंह और हॉर्मी पंप। डिफेंसिव मिडफील्ड पोजीशन पे आपके होंगे अभिषेक और विपिन मोहनाथ और विंग्स पे देखा जाए तो आपके लेफ्ट विंग पे होंगे आइसाक, राइट विंग पे होंगे आपके अब्दुल रबी और सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन पे होंगे आपके पार्थिव गोगोई के साथ शिवा शक्ति। आपका प्रेडिक्टेड इलेवन क्या होगा हम लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और भाई देखिए एक्सपेक्टेशन मैं कहूँगा कि ज़्यादा नहीं रखिए, टीम बहुत अच्छी है, स्क्वाड बहुत अच्छा है, बहुत से प्लेयर हैं जिनको चूज़ करना चाहिए था। जैसे आप कह सकते हैं सेंटर पे पोजीशन पे दीपेंदु विश्वास को चूज़ कर सकते थे, क्योंकि सेंटर पे पोजीशन पे प्लेयर्स कम है, इसलिए मैं कह रहा हूँ चूज़ कर सकते थे, नहीं चूज़ किया गया, चलता है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये टीम एक साथ पहली बार मैच खेलेगी सीधे आपका मलेशिया के अगेंस्ट फ्रेंडली में, तो ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखने की ज़रूरत नहीं है भाई। ये टीम पहले से नहीं खेलने, जैसे मलेशिया में क्या है ना कि आपकी जो अंडर ट्वेंटी थ्री की टीम है वो फ्रेंडली मैचेस खेलते रहती है, तो यहाँ पे ऐसा है नहीं, यहाँ पे किसी तरीके से टीम जल्दी से बनाया गया है ये दो फ्रेंडली मैचेस खेलने के लिए और भेजा जा रहा है। तो ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखिए, कोच की गलती नहीं है, ना ही प्लेयर्स की गलती है, गलती है आपकी ए I F F की मैनेजमेंट की, जो इसको सही तरीके से मैनेज नहीं की है। तो देखते हैं ये टीम जाके कैसी परफॉर्मेंस देती है। भाई अपना प्रीटेल हम लोग को जरूर बताइएगा। और भाई ए I F F की इस रवैये से आप कितने खुश हैं कितने नहीं है, हम लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।